Welcome to the Zaika Delight. तो सर्दियों का मौसम आ चुका है, साथ ही मौसम आ चुका है पाया खाने का भी। तो आज की रेसिपी मेरी भाभी ने बनाई है और यूपी स्टाइल में आज हम देखेंगे कैसे बनता है नल्ली और पाए का बेहतरीन कॉम्बिनेशन। तो उसके लिए सबसे पहले हमको पाए ले लेना है, साथ ही कुछ नल्लियाँ भी ले लेनी है और बहुत अच्छे से पहले ही उसको धो लेना है। तो सबसे पहले रनिंग वाटर में इसको हम साफ़ करेंगे इस तरीके से। अगर कुछ उसमें बाल वगैरह हल्के फुल्के भी लगे हैं या कुछ भी डर्टी चीज़ें लगी हुई हैं तो उसको हमको चाकू की मदद से निकाल देना है। अब जब वो धुल जाए उसमें हमको डालना है आटा, सूखा आटा जो घर में सभी के मौजूद होता है। बस वो हमको तीन चार चम्मच इसमें भर भर के सब तरफ डाल देना है। उसके बाद थोड़ी सी मेहनत करनी है हर एक बोटी को, यानी कि हर एक जो हमारी नल्ली या पाए का पीस है उसको रगड़ रगड़ के हमको अच्छे से साफ़ करना है। इससे ये होगा कि जो भी थोड़ी बहुत गंदगी इसमें बच गई है या बाल वगैरह बच गया है वो सब कुछ बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और अब हम इसके बाद इसको ब्लांचिंग भी कर सकते हैं, यानी कि गर्म पानी में एक बार उबाल सकते हैं। तो वो सारी प्रोसेस इसमें मैंने दिखाई नहीं है, लेकिन ब्लांचिंग वगैरह इसमें हुई है। बहुत बढ़िया से साफ़ हो चुका है हमारा पाया। ये देखें, उसके बाद जब सारे पाए को हमने रगड़ रगड़ के साफ़ कर लिया तो उसको धो लेना है पानी से। और धोने के बाद अब हम दूसरी प्रिपरेशन शुरू करते हैं। हमको लेनी है दो बड़ी बड़ी प्याज, उसको हमको करना है ग्राइंडर में ग्राइंड। तो इस तरीके से जार में हमको रख लेना है। साथ ही हमने पहले से प्रिपरेशन करी है, अदरक लहसुन का पेस्ट बना के रखा हुआ है और यहाँ पे हम दो प्याज पीस रहे हैं। वो पिसी हुई जो प्याज है उसको हमको प्रेशर कुकर में डालना है। बस हमको पिसी हुई प्याज डायरेक्टली हमको प्रेशर कुकर में पाए के साथ डाल देना है। बिल्कुल फ़िक्र नहीं करना है वो तला है या भुना है, इस चीज़ की बिल्कुल फ़िक्र ना करें। इसमें डाल दें थोड़ी सी हल्दी, यानी कि दो चम्मच हल्दी डाल देना है। थोड़ा सा नमक डाल दें, दो चम्मच नमक डाल दें इसमें। और हमारा जो पाया है वो चार पाए समझ सकते हैं आप, चार हमने पाए लिए हैं। और हमको पानी डाल देना है भर के, इतना पानी डालना है कि बाद में पानी की ज़रूरत ना पड़े। तो आप तीन ग्लास पानी डाल लें और इसको प्रेशर कुकर में बंद कर दें। आराम से 40-45 मिनट तक इसको पकने दें। अब हमको एक बड़ा सा बर्तन लेना है, उसमें हम तीन चार बड़े चम्मच भर के तेल डालेंगे और ये कुछ गरम मसाले हैं, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, ये सब चीज़ इसमें डाल देना है। साथ ही दो बड़ी प्याज काटनी है स्लाइस करके और इस तेल में डाल देना है। तेल जब हमारा अच्छा गर्म हो जाएगा और हम इसमें गरम मसाले डालेंगे तो सारा फ्लेवर गरम मसाले का इसमें एनहेंस हो जाएगा, बहुत ही अच्छी खुशबू और फ्लेवर आ जाएगा। और साथ ही जो हमने प्याज लाल करनी है उस तरीके से लाल करें कि प्याज जले बिल्कुल ना।
और उसके बाद हम इसमें पिसा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तीन बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने इसमें यूज़ किया है, बड़े बड़े चम्मच तीन है ये, और आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे सारे मसाले ले लिए हैं। तीन चम्मच हमने इसमें धनिया पाउडर डाला है, दो चम्मच हरी मिर्ची डाली है, हल्दी भी यहाँ पे थोड़ी सी ऐड की है, साथ ही कुछ गरम मसाला डाला है और यहाँ पे हम नमक भी ऐड कर रहे हैं। ये सारे मसालों को अच्छे से हमको भूनना है और इसी दरमियान हमारा जो पाया है वो गल चुका है। एक बार चेक कर लें ज़रूर कि पाया गला है या नहीं, क्योंकि हर बकरे या हर जो भी हम गोश्त ले रहे हैं वो अलग-अलग वैरायटी का होता है, तो कोई जल्दी गल जाता है, कोई देर से गलता है। तो ये हमने जो लिया है बहुत ही बढ़िया तरीके से गल चुका है, हमारे सारे पीसेस गल गए हैं पाए के। अब हम इसको ऐड कर देंगे हमारे मसाले में और जो सारा इसका पानी बचा है, जिसको हम सूप भी कह सकते हैं, वो सारा कुछ हम इसमें ऐड कर देंगे और बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद देखें इस तरीके की कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। आप चाहें तो हरी मिर्चें ऐड कर लें यहाँ पे। इतना पतला हमारा सालन होना चाहिए कि बाद में हमको पानी ऐड करने की ज़रूरत ना पड़े। साथ ही हम यहाँ डाल देंगे हरा धनिया और पिसा हुआ गरम मसाला दो चम्मच, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। और अब हमको इसको अच्छे से मिक्स करना है। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब हम इसको पाँच से सात मिनट के लिए ढाँक देंगे और बहुत अच्छा उबाल आने तक इसको पकने देंगे। अब हमारा नल्ली पाए की रेसिपी बिल्कुल तैयार है, तो ठंड में आप इसको ज़रूर एक बार खाएं।